हेलो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट Shubhendra Chouhan. आप लोगों का स्वागत करता हूं सेशन के अंदर, जहां पर हम लोग द हिंदू की कुछ ऐसी खबरें और एडिटोरियल के ऊपर चर्चा करेंगे जिन्हें पढ़कर निश्चित ही आप लोगों की प्रिपरेशन के अंदर आप लोगों को बेटर रेंज मिलेगी। बट उन सबके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो। इस क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको हमें मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों रोज सुबह आठ बजे the Hindu analysis की क्लास, यानी कि ये क्लास मेरे द्वारा लाइव ली जाती है। कोशिश क्या करो कि इस क्लास के अंदर आप लोग मेरे साथ में लाइव जुड़ो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस सेशन को, है ना। सबसे पहले बात करते हैं एडिटोरियल के ऊपर। एडिटोरियल के अंदर क्या खास है? Covid nineteen pandemic, food and socialisation. देखो कोविड नाइनटीन पेंडेमिक की वजह से क्या असर पड़े हम लोगों के जीवन के ऊपर, ठीक है, उसका एक पर्सपेक्टिव इस एडिटोरियल के अंदर दिया गया और काफी अच्छा पर्सपेक्टिव है। देखो एक सीधा सा कॉन्सेप्ट होता है, बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट, ठीक है। अगर आप फूड और इनकम, ठीक है, फूड और इनकम के ऊपर कितना खर्चा होता है ये डिपेंड करता है, उसके बाद मतलब इसी के ऊपर डिपेंड करता है फिर कि हमारा खर्चा कितना सोशलाइजेशन पे होगा। मतलब मतलब मान लो कि आपके पास में पैसे आ रहे हैं, ठीक है, मान लो आपकी सैलरी कम है या फिर आपकी जो सैलरी है उसका बड़ा भाग भोजन के अंदर जा रहा है, तो फिर आप क्या शादी में ज्यादा खर्चा कर पाओगे क्या, या फिर आप किसी सोशलाइज चीज के अंदर ज्यादा खर्चा कर पाओगे क्या? नहीं, क्योंकि सोशलाइजेशन जो है वो सेकंड प्रायोरिटी होती है। फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होती है एक आदमी की? भोजन। और भोजन कितना मिलेगा या फिर मेरे पास में भोजन के पैसे कितने, सोशलाइजेशन के कितने, वो सब तो डिपेंड करता है ना मेरी इनकम के ऊपर। यानी कि सोशलाइजेशन अगर मेरे को करना है तो मेरा फूड और इनकम इन दोनों के ऊपर निर्भरता जो है वो ज्यादा रहती है, ठीक है। अब एक बात सोचना, कोविड नाइनटीन, ठीक है, कोविड नाइनटीन के समय पर क्या हुआ? कोविड नाइनटीन के समय पे एक तो हम लोग को दर्द मिला, बीमारियां बढ़ी साहब, इनकम कम हुई, है ना, भूखमरी की सिचुएशन क्रिएट हो गई, उसके बाद में रशिया यूक्रेन वॉर हो गया, तो फिर तो उद्धार ही हो गया मतलब, ठीक है। तो एक तरफ तो हमको दर्द हुआ, दूसरी तरफ हमारे जीवन के अंदर जो एंटरटेनमेंट है वो खत्म हो गया, बोरियत बढ़ गई, क्योंकि लॉकडाउन था उस समय पे, इसकी वजह से क्या हुआ, एंटरटेनमेंट वगैरह वाली चीजें जैसे सिनेमा है, टूरिज्म है, ये सब कुछ बंद था, जिसके कारण से बोरियत जो है वो बढ़ गई, ठीक है। मतलब कोविड nineteen is a thing जिसके अंदर पेन और बोरिंग ये दोनों एक साथ आया, ठीक है, जो आदमी के मेंटल स्ट्रेंथ के ऊपर डायरेक्ट असर किया। साथ में सोशलाइजेशन का खर्चा जो है वो आदमी के पास में रहा कम, मतलब सोशलाइज चीजों के ऊपर खर्चा आदमी कम किया। कैसे कम किया तो समझना कि यार कोविड नाइनटीन की वजह से क्या हो रहा था कि कई सारे लोगों की जॉब छूट रही थी, कई सारे लोग जॉब नहीं कर पा रहे थे, तो कई सारे लोगों को उनकी जॉब से निकाल ही दिया जा रहा था। एक तरफ तो ये हो रहा था, तो दूसरी तरफ हम लोगों को ये भी देखने को मिल रहा था कि पूरे विश्व के अंदर फूड के प्राइसेस जो है वो बढ़ रहे थे।
तो जो लोअर मिडिल क्लास है वो तो केवल अपना खर्चा फूड के ऊपर ही कर पा रहा था, क्योंकि पहले ही इनकम कम हो रही है। दूसरा क्या हो रहा है कि फूड के प्राइस क्या हो रहा है, बढ़ रहे हैं, तो इनकम का एक बड़ा शेयर फूड के अंदर जा रहा था। तो ऐसी कंडीशन में क्या आदमी सोशलाइजेशन के ऊपर खर्चा कर पाएगा क्या? नहीं कर पाएगा। तो सोशलाइजेशन के ऊपर खर्चा जो है वो कम होता, होता गया। इवन गवर्नमेंट का खर्चा जो है वो और बढ़ता चला गया। गवर्नमेंट जो है उसको सब्सिडी देना पड़ी, उसको नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत फूड देना पड़ा लोगों को, ठीक है, जिसके कारण से गवर्नमेंट की जब इनकम पहले ही टैक्स के कारण कम थी, दूसरा फूड के ऊपर खर्चा गवर्नमेंट का बढ़ गया, तो फिर गवर्नमेंट जो सोशलाइजेशन स्कीम चलाती थी, जैसे, जैसे कि अलग-अलग प्रकार की स्कीम जिसके अंदर आ, कई सारे मेले लगते थे, तो अलग-अलग चीजें होती थी जिसके अंदर लोग सोशलाइज होते थे, वो जो सोशलाइजेशन स्कीम है, मैं सोशल सिक्योरिटी या सोशल जस्टिस की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सोशलाइजेशन स्कीम की बात कर रहा हूं। तो जो सोशलाइजेशन स्कीम्स हैं वो कम हो गई। इतना ही नहीं, आप एक बार अर्बन रूरल एरिया के अंदर देख लो। जैसे अर्बन एरिया के अंदर क्या हुआ, अर्बन एरिया के अंदर लोगों की इनकम ज्यादा घटी, लोगों की जॉब ज्यादा गई, मतलब लोगों के पास में पैसे जो है वो कम बचे। अब जब इनकम जो है वो घटी, पैसे जो है वो कम बचे, ऐसी कंडीशन में क्या होगा साहब, ठीक है, यहां पर इनकम कम होती जा रही है, आदमी गरीब हो रहा है, बिलो पॉवर्टी लाइन जा रहा है, 75 मिलियन के आसपास लोग जो है वो बिलो पॉवर्टी लाइन चले गए। वहीं फूड महंगाई जो है वो घटती जा रही है, ठीक है, 75 मिलियन पूरे विश्व का बता रहा हूं मैं, केवल भारत का नहीं, ठीक है, 75 मिलियन नहीं तो ज्यादा हो जाएगा भारत के हिसाब से, ठीक है, पूरे विश्व की बात कर रहे हैं। अब जब हम लोग अर्बन की बात कर रहे हैं तो अर्बन केस के केस के अंदर फूड की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो फूड के अंदर यानी कि भोजन के अंदर क्या हुआ कि लगातार भोजन के प्राइस अर्बन एरिया के अंदर बढ़े, सब्जियों के दाम बढ़े, गेहूं चावल के दाम बढ़े। जब इनके दाम बढ़े तो उसकी वजह से अर्बन एरिया के अंदर सोशलाइजेशन के ऊपर खर्चा क्या हो गया, कम हो गया। अफ्लुएंट क्लास यानी कि थोड़ा जिसके पास पैसा है, मिडिल क्लास, ठीक है, मिडिल क्लास के साथ क्या हुआ, मिडिल क्लास जो है वो कोविड नाइनटीन के दौरान में ज्यादा ट्रेवल करना पड़ रहा था, ट्रेवल तो यूं भी था उसके जीवन में, अब जब ट्रेवलिंग थी, एक्सपोजर था चीजों का, तो ऐसी कंडीशन के अंदर क्या हुआ कि मिडिल क्लास को सबसे ज्यादा बीमारियां हुई, ठीक है, मिडिल क्लास की सबसे ज्यादा जॉब छूटी, और मिडिल क्लास की जब जॉब छूटी तो इनकम जो है वो कम हो गई, यानी कि एक बड़ा शेयर फिर क्या होगा इनकम का फूड के अंदर ही जाएगा, फूड के अंदर जाएगा तो सोशलाइजेशन जो है वो कम होगा। इतना ही नहीं दोस्तों, हम लोगों को यह भी देखने को मिला कि रूरल एरिया के अंदर सोशलाइजेशन के ऊपर खर्चा बढ़ गया, ठीक है, क्या हुआ साहब, एग्रीकल्चर ने ग्रोथ की तो रूरल एरिया के अंदर इनकम बढ़ गई, ठीक है, एग्रीकल्चर ने ग्रोथ की थी कोविड नाइनटीन में तो रूरल एरिया के अंदर इनकम बढ़ गई, साथ में रूरल एरिया के अंदर फूड का इन्फ्लेशन ज्यादा होता नहीं है, ठीक है, तो फूड का इन्फ्लेशन ज्यादा हुआ नहीं। इसका मतलब क्या हुआ कि रूरल एरिया के अंदर इनकम बढ़ी और फूड जो है वो क्या हुआ, ज्यादा महंगा नहीं हुआ। ऐसी कंडीशन में आदमी के पास पैसे रहे तो आदमी जो है वो सोशलाइजेशन के अंदर खर्चा करेगा। रूरल एरिया के अंदर सोशलाइजेशन के अंदर खर्चा जो है बढ़ा। साथ में हम लोगों को यहाँ पर इनइक्वालिटी देखने को मिली। इनइक्वालिटी कैसे देखने को मिली कि देखो जो जॉब गई वो जॉब कैसी गई, लो वेज वाली, ठीक है, लेबर वाली। पर क्या हाई स्किल्ड जॉब गई क्या? बहुत कम। Even according to some report 1.6% तक उल्टा हाई पेइंग जॉब जो है वो बढ़ी है। जब हाई पेइंग जॉब बढ़ी है तो मतलब टॉप इनकम लेवल के लोगों की इनकम जो है वो बढ़ रही है और ज्यादा जॉब्स जो है वो मिल रही है। ऐसी कंडीशन में यहाँ पर सोशलाइजेशन जो है वो और ज्यादा बेटर हो रहा है। पर जब लोअर तबके पे जाओगे तो वो चीज देखने को नहीं मिलेगी। तो इस तरीके की इनइक्वालिटी हम लोगों को देखने को मिल रही है। अब इन सब की वजह से एक आदमी की मेंटल हेल्थ के ऊपर डायरेक्ट असर पड़ रहा है। जब आदमी सोशलाइज नहीं होगा, देखो इंसान क्या है, घुमा फिरा के हम लोग एक सोशल एनिमल है। हम लोग कितना भी कह लें कि यार देखो हम लोग अकेले जीते हैं, मैं तो अकेला ही सब कर लूंगा, मैं तो सब अकेला ही हो जाऊंगा, पर हम लोग अकेले नहीं रह सकते, ठीक है, दैट्स द हार्ड फैक्ट, ठीक है। आप सोचो कि मतलब मैं सोच रहा हूँ कि यार मैं किसी का एहसान नहीं लूंगा, मैं तो अकेला ही सब, सब कुछ कर लूंगा, तो फिर मेरे को ये पेन भी खुद बनाना पड़ेगा, शायद ये लैपटॉप मतलब ये जो पेन टैबलेट है ये भी खुद बनाना पड़ेगा। ये तो सोसाइटी है ना जिसने डिवीजन ऑफ लेबर किया हुआ है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, मैं उसको खरीद ले रहा हूँ, ठीक है। तो उससे क्या हो रहा है, सोसाइटी की वजह से मेरा काम आसान हो रहा है, ठीक है। सोसाइटी की वजह से ही, समाज के अंदर आने की वजह से ही मेरा जो मेंटल स्ट्रेस है वो कम होता है। आजकल क्यों बात करते हैं हम लोग वर्क लाइफ बैलेंस की? वर्क लाइफ बैलेंस इसीलिए कि काम करो, उसके बाद में घर आके फिर थोड़ा सा लोगों से बातचीत करो, क्योंकि आदमी क्या है, एक सोशल एनिमल है। हम लोग कुछ भी कर लें, अगर हम लोग सोशल नहीं रहेंगे तो हमारी बीमारियां जो है वो बढ़ती चली जाएंगी, मेंटल स्ट्रेस जो है वो बढ़ता चला जाएगा। मतलब समाज जो है वो हमारे ऊपर एक बड़ा इंपैक्ट डालता है। इवन हम लोग कहें कि नहीं नहीं हमको समाज के बिहेवियर से कोई मतलब नहीं पड़ता, समाज जो चाहे वो करे, ठीक है, हम तो समाज से अलग बिल्कुल एकदम बाहुबली बन के खड़े हो जाएंगे, ठीक है, कह सकते हैं, करने को कहा जा सकता है, पर हकीकत में ऐसा नहीं होता। कहीं ना कहीं हम लोग समाज का सोच के चलते हैं। अब आप बताओ कि एक लड़का जो है वो क्या लड़की के कपड़े पहन के निकल जाता है क्या? नहीं। क्यों? किसका डर है? पहन के निकल जाए, पर समाज का डर है कि समाज क्या कहेगा, ठीक है, हमें को इस प्रकार के कपड़े ही क्यों पहनने हैं, आपको उस प्रकार के कपड़े क्यों ही पहनने हैं, क्योंकि समाज, ठीक है, मतलब हमारे डिसीजन को, हमारी चीजों को बड़े मात्रा में समाज ने इम्पैक्ट जो है वो किया हुआ है, है ना। अगर हम लोग उसी समाज से इंटरेक्ट नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा कि मेंटल स्ट्रेस जो है वो एक आदमी का बढ़ता जाएगा। अब जब एक मेंटल स्ट्रेस आदमी का बढ़ेगा, वो क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि फूड प्राइस बढ़ रहे हैं, इनकम जो है वो कम हो रही है। ऐसी कंडीशन में मेंटल हेल्थ के केसेस जो हैं वो बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के दौरान में। तो इसी चीज को इस एडिटोरियल के अंदर एनालाइज किया गया है और फिर कहा गया है कि साइकेट्रिक ट्रीटमेंट वगैरह जो है वो भारत के अंदर कम है, हालांकि मेंटल स्ट्रेस के केसेस जो है बढ़ रहे हैं, लाइफ के अंदर सेटिस्फेक्शन लोगों को हो नहीं रहा है, डिप्रेशन जो है वो बढ़ रहा है, स्ट्रेस जो है वो बढ़ रहा है। ऐसी कंडीशन में क्या किया जाना चाहिए, साइकेट्रिक ट्रीटमेंट किया जाना चाहिए, मेंटल हेल्थ के ऊपर ध्यान दिया जाना चाहिए। तो वही चीज़ जो है वो इस एडिटोरियल के अंदर एनालाइज की गई है। इसके अलावा टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट, एक टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट आया है विजिंगम पोर्ट, ठीक है, यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा होगा आपको, ठीक है, ये मैप से आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पर आपको एक केरला दिख रहा होगा, ठीक है, यहाँ पर ये विजिंगम पोर्ट है। अब जल्दी से बताओ कि ये कौन सा कोस्ट लाइन आ जाती है इधर, ठीक है, ये कोस्ट लाइन कौन सी है, ठीक है, ये बात समझ में आ रहा है कि वेस्टर्न भाग के उधर वाला रीजन है, नीचे वाला, ठीक है, वेस्टर्न घाट ये नीलगिरी वगैरह यहाँ पर आके ये लगभग खत्म होने आ जाते हैं, ये कोस्टल रीजन है, ठीक है। अब जब ये कोस्टल रीजन है तो इस कोस्टल रीजन के अंदर कमेंट करके बताना है आपको कि कौन सी कोस्ट लाइन है ये, ठीक है, केरला के इधर कौन सी कोस्ट लाइन हम लोगों को मिलती है। अब यहाँ पर जब आप देख पा रहे हो कि हाँ चलो विजिंगम पोर्ट है, अब विजिंगम पोर्ट को डेवलप किया जा रहा है, जब विजिंगम पोर्ट को डेवलप किया जा रहा है ना तो कई सारे मछुआरे बैठ गए यहाँ पर एकदम विरोध पे कि नहीं नहीं हम विजिंगम पोर्ट बनने नहीं देंगे। सरकार ने पूछा क्यों नहीं बनने दोगे यार, तो मछुआरों ने कहा कि देखो भैया, आप जब ये पोर्ट बना रहे हो इसकी वजह से इरोजन जो है वो ज़्यादा हो रहा है कोस्ट का। तो सरकार ने बोला कि भैया ये मछुआरों को इतना इरोजन की चिंता कब से होने लगी? तो हुआ कुछ ऐसा कि विजिंगम पोर्ट के बनने से ही इरोजन जो है वो हो रहा है, जिसकी वजह से लगभग 300 लोगों को अपने घर खाली करने पड़े। तो यहाँ पर जो मछुआरे अब प्रोटेस्ट पे बैठे हैं वो कह रहे हैं कि इस विजिंगम पोर्ट को रोको, इसको बनने से रोको, साथ में चेक करो कि अभी तक जो पोर्ट बना है उसकी वजह से क्या असर हमारे जीवन के ऊपर पड़ चुका है। इवन जो लगभग 300 परिवार जिन्होंने अपने घर खोए उनको रिहेबिलिटेट करो। इस चीज का यहाँ पर प्रोटेस्ट जो है वो चल रहा है विजिंगम पोर्ट पे। अब फिर बात ये आती है कि क्या विजिंगम पोर्ट पे की वजह से सच में ये इरोजन हो रहा है? तो देखो रिसेंटली कई सारी रिपोर्ट्स हैं जो ये बताती हैं कि इरोजन जो है वो विजिंगम पोर्ट के आसपास हो रहा है। पर कई सारे लोग कह रहे होंगे कि सर ये इरोजन क्या होता है? तो देखो यार, इरोजन का मतलब क्या होता है, ये सॉइल है, ये सॉइल यहाँ से उड़ के जाएंगी तो वो इरोजन हो जाएगा। उसी तरीके से जब हम लोग ये बात करते हैं कोस्टल रीजन की, ठीक है, कोस्टल रीजन के अंदर भी हम लोगों को इसी तरीके से बीच जो है वो दिखाई देते हैं, सॉइल जो है वो दिखाई देती, सैंड जो है वो दिखाई देती है ना, यहाँ पर ऐसी सैंड है। अब ये समुद्र है, अब आपने सुना तो होगा लैंड ब्रीज, सी ब्रीज, ठीक है, मतलब यहाँ पर लगाए लगातार हवाएं जो है वो चल रही हैं सर्कुलेशन के अंदर, जिसके कारण से बीच जो है वो कई बार लॉस होता है, है ना, ये उड़ के जाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, इरोजन। कई बार क्या होगा कि यहां पर सॉइल आएंगी, सॉइल आएंगी तो उसे क्या कहा जाएगा, गेन एग्रीवेट। अब अगर इरोजन गेन से ज्यादा है मतलब क्या हो रहा है, बीच जो है वो खत्म हो रहे हैं, सैंड जो है वो खत्म हो रही है, इरोजन जो है वो ज्यादा है।
जिस रफ्तार से बीच के ऊपर मिट्टी आ रही है उससे ज्यादा रफ्तार से जा रही है, तो वो क्या हो गया, इरोजन। और अगर ज्यादा रफ्तार से आ रही है, जा स्लो रही है, तो फिर क्या हो गया, अक्रीशन, गेन ऑफ बीच, ठीक है। तो ये चीज हम लोगों को देखने को मिलती है। इरोजन समझ में आया? इरोजन बेसिकली क्या है? इरोजन का मतलब है कि सैंड का वहां से जाना, इरोड होना, ठीक है, हवा के कारण, ठीक है। जैसे मैंने हाथ में धूल ली, फूक किया, तो जिस दिशा में हवा होगी उसी दिशा में इरोजन होगा ना। अब जितनी हल्की सॉइल होगी, मतलब सॉइल जितनी ढीली होगी उतनी आसानी से इरोड हो जाएगी, और जितनी टाइट होगी उतनी स्लो इरोड होगी, ठीक है। आपस में एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ, डेढ़ सौ लोगों ने, मतलब हजारों लोग खड़े हुए हैं, उनको धक्का देंगे तो बहुत मुश्किल होगा ना आगे लेके जाना, मतलब ऐसे हाथ पकड़ के एकदम टाइट होके खड़े हुए हैं लोग। वहीं किसी एक दो आदमी को ऐसे ऐसे सब रैंडमली खड़े हैं, इसमें से एक बीच वाले को मेरे को बहुत लंबा धक्का देना है तो इजीली दे पाऊंगा अगर इनके हाथ आपस में जुड़े हुए नहीं है तो। वैसी चीज, ठीक है, समझ पा रहे हो मेरी बात? तो वो इरोजन जो है आपको समझ में आ गया होगा। अब कोस्टल इरोजन जो है वो बढ़ रहा है, तो कई सारे मछुआरों का कहना यह है कि विजिंगम पोर्ट के कारण बढ़ रहा है। वहीं National Centre for Sustainable Coast Management report ये बताती है कि जब से विजिंगम पोर्ट बन रहा है उसके पहले से ही इरोजन हो रहा है, और सबसे ज्यादा इरोजन हो रहा है केरला के कोस्ट में, जिसके अंदर सबसे ज्यादा इरोजन हो रहा है थिरुवनंतपुरम पे। और थिरुवनंतपुरम के अलावा यहाँ पर थ्रीसुर के अंदर भी हम लोगों को भारी मात्रा में इरोजन देखने को मिल रहा है। सबसे ज्यादा इरोजन तमिलनाडु के अंदर है, तमिलनाडु के कोस्ट के अंदर है, और फिर केरला के कोस्ट के अंदर है। विजिंगम पोर्ट जो है वो तमिलनाडु के आसपास बन रहा है, ठीक है। तो वैसी चीज जो है वो हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। ये तमिलनाडु केरला की बॉर्डर के इधर है, ये यहाँ पर जस्ट केरला के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये विजिंगम पोर्ट जो है वो बनता हुआ दिखेगा तमिलनाडु के पास में। अब तमिलनाडु के अंदर आपको क्या दिख रहा है कि इधर की तरफ इरोजन ज्यादा है, तो इसका इंपैक्ट जो है वो विजिंगम पोर्ट के ऊपर भी पड़ेगा, जिसके कारण से विजिंगम पोर्ट के आसपास भी इरोजन जो है वो ज्यादा होगा। इवन केरला के अंदर सेकंड हाईएस्ट है, तो फिर यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा कि इरोजन विजिंगम पोर्ट के आसपास नेचुरली ज्यादा हो रहा है, ठीक है, वो क्लाइमेट चेंज के कारण है ना, ऐसा इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया। इवन अभी रिसेंटली साइक्लोन वगैरह आ रहे हैं, जैसे ओकची वगैरह है ना, अरेबियन सी के अंदर साइक्लोन ज्यादा आने लगे, अरेबियन सी का तापमान जो है बढ़ने लगा है, चक्रवात बनने लगे, हवाएं चलने लगी है, तो फिर इरोजन उसकी वजह से और ज्यादा हो रहा है, ठीक है। हालांकि National Green Tribunal and Shoreline Monitoring Cell ने यह बताया कि कई सारे क्षेत्रों के अंदर इरोजन विजिंगम पोर्ट के बनने के पहले जितना था उतना ही अभी भी है। इरोजन जो है बढ़ रहा है, उसके बढ़ने का कारण क्लाइमेट चेंज है, विजिंगम पोर्ट नहीं है। जिसके बाद में केरला गवर्नमेंट का स्टैंड क्या है कि भैया विजिंगम पोर्ट को क्यों बनाने से बंद करना, इरोजन का कारण विजिंगम पोर्ट नहीं है बल्कि क्लाइमेट चेंज है, ठीक है।
अब विजिंगम पोर्ट जरूरी क्यों है? तो आप देखो कि ये इंटरनेशनल लेवल की जो जगह है, ठीक है, जैसे यहाँ पे आपको श्रीलंका दिख रहा है, ठीक है, यहीं से जहाज जो है वो जाते हैं इस तरीके से, तो बहुत 10 नॉटिकल माइल का भी अंतर नहीं आता यहाँ से इंटरनेशनल लेवल के जहाज को जाने में। तो हम लोग विजिंगम पोर्ट का प्रयोग कर सकते हैं कि इन जहाज को यहाँ पर रेस्ट कराएं, ठीक है, ताकि भारत की इनकम जो है बढ़े, भारत का ऑयल का एक्सपोर्ट जो है वो बढ़े, इन सारी चीज़ों के लिए ये काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। इसके अलावा लेबर पोस्ट पेंडम, पेंडेमिक का एक क्राइसिस देखने को हम लोगों को मिल रहा है। रिसेंटली इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने दो रिपोर्ट निकाल दी था। एक रिपोर्ट का नाम था ग्लोबल वेज रिपोर्ट 2022-23, ठीक है, जिसके अंदर इन्होंने डिस्कस किया कि आदमी की वेज के ऊपर क्या असर पड़ा है कोविड नाइनटीन के कारण। साथ में इन्होंने डिस्कस किया कि इकोनॉमिक स्लो डाउन और इन्फ्लेशन, इन दोनों के एक साथ आने की वजह से एक आदमी की रियल मंथली वेज के ऊपर क्या असर पड़ा है पूरे ग्लोब पे, उसे समझने की कोशिश पहली रिपोर्ट में की गई है। पहली रिपोर्ट का नाम है ग्लोबल वेज रिपोर्ट, ठीक है। दूसरी रिपोर्ट जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा निकाली गई है उसका नाम है Asia Pacific employment and social outlook 2022, rethinking sectoral strategic for a human centred, uh, future of work, ठीक है, जिसके अनुसार ही कहा गया कि पूरे विश्व के अंदर लगभग, सॉरी पूरे विश्व कह रहा हूं मैं, एशिया पैसिफिक रीजन के अंदर लगभग 22 मिलियन जॉब जो है वो 2022 के अंदर जा चुकी है, ठीक है। इस तरीके से लेबर के ऊपर असर पड़ रहा है। अब ये डाटा हकीकत में शो करता क्या है? एक्चुअल में international labour organisation real wage और नॉमिनल वेज जो है वो कैलकुलेट करती है, ठीक है। अब ये होती क्या है नॉमिनल वेज और रियल वेज? वेज का मतलब तो भैया साधारण सी चीज है, इनकम, ठीक है। अगर मैं एक आदमी की इनकम को, ठीक है, इन्फ्लेशन के साथ में एडजस्ट कर देता हूं, कंज्यूमर प्राइस इन्फ्लेशन, जैसे पहले मैं 100 रुपए कमाता था, ठीक है, अब मैं मान लो 102 रुपए कमाता हूं, पर पहले जो सामान 100 रुपए का मिलता था वो 104 का मिलने लगा, महंगाई ज्यादा बढ़ गई मेरी इनकम से। तो ऐसी कंडीशन में मेरी ओवरऑल अगर वेज देखोगे तो वो तो कम ही हुई ना फिर, मतलब बड़ी कहाँ है, ये तो कम हो गई, डिक्लाइन हो गई इन्फ्लेशन में। तो नॉमिनल वेज का मतलब क्या होता है, इन्फ्लेशन को इंक्लूड कर, और जब इन्फ्लेशन को इंक्लूड करके नॉमिनल वेज बनती है तो फिर ये उसके अनुसार डाटा जो है वो देती है, एक रियल पिक्चर देखती है कि महंगाई के अनुसार आदमी की कितनी इनकम बढ़ रही है। रियल वेज का मतलब क्या होता है कि ईयर ऑन ईयर कितनी इनकम बढ़ी, पहले 100 थी, फिर 102 हो गई, फिर 104 हो गई, उस चीज के ऊपर रियल वेज जो है वो काम करती है, ठीक है। रिसेंटली इंडिया के अंदर नॉमिनल वेज जो है वो सत्रह हजार सत्रह रुपए प्रति महीना दिखेगी 2021 के अंदर। वहीं 2006 के अंदर लगभग चार हजार तीन सौ अंठानवे थी नॉमिनल वेज, ठीक है।
पर वहीं अगर हम लोग बात करें रियल वेज की, तो भारत के अंदर ओवरऑल रियल वेज जो है वो घटी है। पहले 9.3% से बढ़ी थी 2006 के अंदर, अभी माइनस जीरो पॉइंट टू प्रतिशत, मतलब रियल वेज जो है वो भारत के अंदर कम हो रही है, चाइना के मुकाबले और भी ज़्यादा कम है, ठीक है। चाइना के अंदर रियल वेज जो है वो लगभग 5.6% से आज ग्रो कर रही है और भारत की माइनस जीरो पॉइंट टू प्रतिशत। पाकिस्तान की कर रही है माइनस थ्री पॉइंट एट प्रतिशत और भारत की जीरो पॉइंट टू प्रतिशत, मतलब भारत की रियल वेज की ग्रोथ जो है वो कम है, ठीक है, एज कंपेयर टू अदर, है ना। इसके अलावा क्या इनइक्वालिटी बढ़ रही है? हाँ बिल्कुल बढ़ रही है। मैंने बताया कि हाई स्किल्ड वर्कर जो है वो 1.6% तक, ठीक है, हाई स्किल्ड जॉब जो है वो ज़्यादा क्रिएट हो रही है 2019 से 16 21 के बीच में। वहीं लो स्किल्ड जॉब जो है लेबर वगैरह की, वो क्या होती जा रही है, छूटती जा रही है, लेबर को काम नहीं मिल रहा है, ठीक है। मशीनों का प्रयोग जो है वो कोविड नाइन्टीन के बाद थोड़ा ज़्यादा किया जाने लगा है, जिसके कारण से मीडियम और लो स्किल्ड वर्कर्स को ज़्यादा कोई गेन नहीं मिल रहा है, बल्कि हाई इनकम वालों को ज़्यादा गेन मिल रहा है। तो भारत के अंदर जो इनकम बढ़ रही है वो इनकम के बढ़ने का कारण इनकम नहीं है बल्कि इनइक्वालिटी है, ठीक है। तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने कहा कि एक्सट्रीम पॉवर्टी के अंदर लगभग 75 से 95 मिलियन लोग जो हैं वो कोविड नाइन्टीन के दौरान में जा चुके हैं। ऐसी कंडीशन में हम लोगों को लेबर मार्केट को मजबूत करना पड़ेगा, वेज की पॉलिसीज को बनाना पड़ेगा, ताकि जो इनइक्वालिटी इनकम की, ठीक है, किसी को इनकम ज़्यादा मिल रही है, किसी को कम मिल रही है, तो क्यों ना हम लोग इसको बराबर डिस्ट्रीब्यूट करें, तो वैसी कुछ चीज़ जो है वो करनी पड़ेगी, ठीक है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने यह भी सजेस्ट किया कि फॉर्मल डिसेंट वेज एम्प्लॉयमेंट जो है वो क्रिएट करना पड़ेगा, यानी कि जॉब जो है वो लोगों के लिए बनानी पड़ेगी, ठीक है। जेंडर पे गैप को कम करना पड़ेगा और मल्टीलेटरल अप्रोच जो है वो अपनानी पड़ेगी, केवल एक तरीके से हम लोग लोगों की वेज को नहीं बढ़ा सकते। इसके अलावा खबरों के ऊपर बात करते हैं दोस्तों, जी एस वन के अंदर ऐसी कोई खास खबर है नहीं। जी एस टू के अंदर हम लोगों को देखने को मिल रहा है कि जर्मनी की जो लीडर फॉरेन मिनिस्टर है वो भारत के अंदर आई हुई है। अब भारत के अंदर आई है तो फिर भारत के अंदर बातचीत करेंगी और क्या, तो भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के साथ में बातचीत हुई। इवन यहाँ पर यह भी हुआ कि दोनों देशों के बीच में, दो सेकंड, अब देखो जर्मनी की फॉरेन मिनिस्टर भारत आ गई है तो भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर से बातचीत कर रही है, दोनों आपस में बैठ के बातचीत कर रहे हैं, तो आपस में कुछ एग्रीमेंट हुआ। एक बड़ा एग्रीमेंट तो ये हुआ कि कंप्रहेंसिव पार्टनरशिप करेंगे for the migration and mobility, जिसके तहत दोनों देशों के बीच में रिसर्चर, स्टडी का के कामों के लिए और अपने कामों के लिए लोग आसानी से मूवमेंट कर पाएंगे दो देशों के बीच में। पहली चीज।
Comprehensive partnership on migration and mobility Germany और भारत के बीच में हो चुकी है। पहली बात समझ में आई, ठीक है। जर्मनी जो है वो भारत को असिस्ट करेगा रिन्यूएबल एनर्जी और एनर्जी ट्रांजिशन के अंदर, ठीक है। साथ में इंटरनेशनल इश्यूज के अंदर इंडिया के साथ में जर्मनी खड़ा रहेगा, खास रूप से China, Afghanistan, Pakistan, Indo Pacific strategy. Germany ने यह भी कहा कि जर्मनी ने यह भी एक्सेप्ट किया कि ठीक है, भारत अगर यूरोपियन देशों के मना करने के बावजूद भी तेल खरीद रहा है तो दैट्स ओके, क्योंकि भारत का जो तेल का कंजप्शन है वो यूरोप के मुकाबले वन सिक्स्थ है, ठीक है, ऐसा यहाँ पर हुआ है, ठीक है। इसके अलावा देखो, election commission of India Uttar Pradesh के अंदर, ठीक है, उत्तर प्रदेश के अंदर क्या हुआ था, नौ साल पहले जब इलेक्शन वगैरह हो रहे थे तो कास्ट बेस्ड रैलीज वगैरह चल रही थी, तो उत्तर प्रदेश के हाईकोर्ट ने उस समय पर डिसीजन दिया था। उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को कहा था कि जितनी भी ये कास्ट बेस्ड रैलीज है जो कास्ट के आधार पे हो रही है, कि देखो मतलब जैसे कोई सी एक पर्टिकुलर पार्टी है वो कह रही है कि हम लोग दलितों की रैली निकालेंगे, तो वो जो कास्ट बेस्ड रैलीज है उसके ऊपर रोक लगाया जाए, ऐसा कहा गया था उस समय पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया द्वारा। हालांकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया उस चीज के ऊपर काम कर नहीं पाया, तो अभी उसके लिए एक फ्रेश नोटिस जो है वो दिया गया। इसके अलावा जी ट्वेंटी की याद रखना, भारत के अंदर जो पहली मीटिंग हुई थी वो शेरपास के अंदर हुई थी, उदयपुर के आसपास, ठीक है, इसको थोड़ा सा याद रखना। इसके अलावा जी ट्वेंटी जब चल रहा है तो उसी दौरान में चल रहा है काशी तमिल संगमम प्रोग्राम, ठीक है, ये याद रखना, काशी तमिल संगमम प्रोग्राम जो है वो काशी यानी कि वाराणसी के अंदर हो रहा है, जहां पर तमिल के कल्चर को नॉर्थ में काशी के अंदर दिखाया जा रहा है। तमिल के लोग कार्तिक महीने के अंदर है ना कार्तिकेय की पूजा करते हैं, तो उन्हीं के पिता भगवान शिव के पास काशी के अंदर है। तो वो क्या हो रहा है कि कल्चर का एक्सचेंज जो है वो कराया जा रहा है, that is very important thing north south के डिवाइड को कम करने के लिए, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर सीपीआई पार्टी के द्वारा ये कहा गया कि गवर्नर की पोस्ट को अबॉलिश कर दो। देखो कई बार ऐसा कहा जाता है कि गवर्नर की पोस्ट को अबॉलिश कर दो, इवन नीतीश कुमार कहते हैं कि गवर्नर के पोस्ट को अबॉलिश कर दो। क्यों कहते हैं ये लोग, मतलब कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं, ये आ रहा होगा मन में। देखो होता क्या है कि गवर्नर की पोस्ट को बहुत ज्यादा पॉलिटिसाइज किया जाता है। गवर्नर कहीं इलेक्ट नहीं होता, मतलब मैं और आप कभी गवर्नर के लिए वोट नहीं करते। सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा गवर्नर जो है वो किसी राज्य के अंदर नियुक्त होता है, तो गवर्नर जो है वो अपनी पावर, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो गवर्नर को अपने कंट्रोल में रखती है, क्योंकि गवर्नर को उस दिन रिजाइन करना पड़ेगा जिस दिन सेंट्रल गवर्नमेंट चाहेगी, ठीक है। तो गवर्नर वही करता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट कहती है, जिसके कारण से गवर्नर और चीफ मिनिस्टर के बीच में कॉन्फ्लिक्ट जो है वो बढ़ते जाते हैं।
एग्जाम्पल के रूप में केरला देख लो, तमिलनाडु के अंदर जो नीट के बिल को लेके हुआ, ब्यूरोक्रेसी के लिए दिल्ली के अंदर हुआ, ये सब क्या है, चीफ मिनिस्टर और गवर्नर के बीच के कॉन्फ्लिक्ट है। अभी कॉन्फ्लिक्ट किन आधार पे होते हैं, ठीक है, तो जैसे प्रेसिडेंट रूल जबरदस्ती लगवा दिया जाता है। प्रेसिडेंट रूल नॉर्मली कब लगना चाहिए? According to the constitution of India, भारतीय संविधान के अनुसार जब भी किसी राज्य के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी टूटे तो उस समय पे प्रेसिडेंशियल रूल लगता है। कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी टूटे। अरुणाचल प्रदेश के अंदर लेजिस्लेटिव असेंबली के बाहर एक मिथुन की डेथ हो गई, इसके आधार पे प्रेसिडेंशियल रूल लगा दिया गया। क्या ये सच में ब्रेकडाउन है कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी का? एस आर बोम्मई केस के अंदर chief minister of Karnataka, Karnataka के अंदर जो चीफ मिनिस्टर है वो अपना रूल कर रहे हैं। गवर्नर उस समय पर अपने राजभवन के अंदर बैठ के कहता है कि मेरे अनुसार कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर के पास में अभी पावर नहीं बची है, लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं बचा है। हालांकि लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर जाके कोई मोशन वगैरह पास नहीं किया गया, हाउस ऑफ द फ्लोर के ऊपर चेक भी नहीं किया गया, और कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर को हटा दिया गया गवर्नर के द्वारा, और फिर प्रेसिडेंशियल रूल इम्पोज कर दिया गया। इस तरीके से प्रेसिडेंशियल रूल को यूज किया जाता है, मिसयूज किया जाता है, ओवर यूज किया जाता है because of the body of governor. कई बार ऐसा भी होता है कि प्रेसिडेंट के अलावा हम लोगों को देखने को मिलता है कि कई जगहों पर बिल को पास नहीं किया जाता गवर्नर द्वारा। दिल्ली 2014 के अंदर जब अरविंद केजरीवाल नए नए चीफ मिनिस्टर बन के उभर के आए, जब अरविंद केजरीवाल चीफ मिनिस्टर बने थे, जब 67 सीट्स उनके हाथ में आई थी, उसके पहले बीजेपी और आम आदमी पार्टी के बीच में ही कंपटीशन था। सेंटर के अंदर अभी बीजेपी की सरकार थी और दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी की। आम आदमी पार्टी ने उस समय पे लगभग 14 बिल पास किए थे, जिसके बाद आम आदमी पार्टी के वो 14 बिल गवर्नर के द्वारा प्रेसिडेंट के पास भेजे गए। और जब वो बिल प्रेसिडेंट के पास में गए तो प्रेसिडेंट ने एक साथ 14 बिल को रिजेक्ट कर दिया। इस तरीके से गवर्नर और चीफ मिनिस्टर के बीच में कई सारे कॉन्फ्लिक्ट होते हैं। अब आप खुद सोचो कि क्या गवर्नर इलेक्टेड बॉडी है या चीफ मिनिस्टर? चलनी चीफ मिनिस्टर की चाहिए, पर कई बार गवर्नर की चलती है। ऐसी कंडीशन में कई सारे इश्यूज उभर के आते हैं। तो जो भी राज या जो भी नेता, जो भी चीफ मिनिस्टर झेलता है इस गवर्नर को, तो कहता है कि गवर्नर की पोस्ट को हटा दो, क्योंकि गवर्नर जो है वो अंग्रेजों के समय की पोस्ट है और इसने इसका प्रयोग पहले भी किया जाता था राज्य के अंदर जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है उसको रोकने के लिए, उसे कमजोर करने के लिए, ऐसा कई बार कहा जाता है। पर अंग्रेजों की पोस्ट तो और भी कई सारी, सिविल सर्विसेज भी अंग्रेजों के द्वारा बनाई हुई है, उसे भी हटा दो। क्या क्या हटाओगे? कई सारे कानून है, आईपीसी है, सीआरपीसी है, वो भी अंग्रेजों के द्वारा बनाई गई है, तो उसे भी हटाएंगे क्या? इवन अगर अपना हाथ दुखता है तो अपन हाथ काट देते हैं क्या, या हाथ का इलाज करते हैं? तो अगर गवर्नर के ऑफिस में कुछ गड़बड़ है तो गवर्नर के ऑफिस को हटाना इज नॉट अ सॉल्यूशन, क्योंकि गवर्नर की अपनी कुछ जिम्मेदारी भी है। गवर्नर एक वो बॉडी है जो सेंटर द्वारा स्टेट के अंदर भेजी जाती है देखने के लिए कि स्टेट के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो हो रहा है कि नहीं। गवर्नर नहीं होगा तो फिर ये काम कौन करेगा? नो जस्टिस। गवर्नर को कई सारी स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई है, अरुणाचल प्रदेश वगैरह के डेवलपमेंट, ट्राइबल लोगों के लिए, शेड्यूल कास्ट के लिए, वो काम कौन करेगा फिर? गवर्नर जो है वो रूल करता है प्रेसिडेंशियल रूल के दौरान, वो काम कौन करेगा फिर अगर हम लोग गवर्नर को हटा देंगे? तो गवर्नर को हटाना is not a solution, governor के ऑफिस के अंदर रिफॉर्म करना इज अ सॉल्यूशन, ठीक है। इसके अलावा जी एस थ्री के अंदर बात करते हैं तो ये वाला आपको याद होगा जो क्रेस्ट अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया था, सन नो वरुण, ठीक है, इंडियन नेवी के द्वारा, ठीक है। इसे फाइनल अप्रूवल जो है वो प्रेसिडेंट के द्वारा दे दिया गया है, ठीक है। तो ये नई डिजाइन जो है वो थोड़ी सी याद रखना जो अनवील की गई थी इंडियन नेवी द्वारा, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा तो साथ कमेंट करो। अगर आप लोगों को Unacademy के ऊपर Subscription लेना है तो आप लोग कोड यूज करोगे दोस्तों एस आर सी टेन, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा personally one on one mentorship मिलेगी। दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।